आप सभी का स्वागत हमारे Tech Boy Umesh YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो कि अभी मेरे यहाँ पे Laptop में ये website open nahi ho rahi hai. तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपके भी Laptop में ये प्रॉब्लम हो रहा है कि आपका यहाँ पर कोई भी वेबसाइट आपके Laptop में open nahi ho rahi hai, तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करेंगे आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे रीलोड बटन पे क्लिक करके देखना है ये open होता है या फिर नहीं। अगर नहीं open हो रहा है रीलोड बटन पे क्लिक करने के बाद तब आपको यहाँ पे क्या करना है ध्यान से समझ लीजिए। सबसे पहले दोस्तों आपको अपना जो इंटरनेट है उसको चेक करना होगा, ठीक है, कि यहाँ पर जो आप जिस वाईफाई से कनेक्ट हो इस समय क्या आपका इंटरनेट अच्छे से चल रहा है या फिर नहीं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि आपका जो Laptop है उसमें अच्छी तरीके से इंटरनेट ही नहीं आ रहा हो, ठीक है। जब इंटरनेट नहीं आएगा तब आपको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपके Laptop में इंटरनेट का जो स्पीड है वो अच्छा है, फिर भी अगर website open nahi ho rahi hai तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करोगे। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो मेरा प्रॉब्लम है ये ऑटोमेटिक आप लोगों के सामने अभी फिक्स हो गया। आप अपने आप यहाँ पर पेज रीलोड हुआ है और यहाँ पर मेरा जो अभी क्रोम है उसमें ये website open हो चुकी है कुछ इस तरीके से। अब दोस्तों ये कैसे हुआ है ये भी आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों आपको अपना इंटरनेट कनेक्शन चेक करना है, उसके बाद यहाँ पे दोस्तों थ्री डॉट पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है कि आपको सबसे पहले आ जाना होगा, यहाँ पर आपको जो है कि सेटिंग मिलती है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्लियर ब्राउजिंग डाटा, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर एडवांस वाले पे क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पे आपको क्लियर कर देना होगा, ठीक है। क्लियर कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चलिए अभी मैं बैक कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है कि आपको सबसे लास्ट में आना और यहाँ पे रीसेट सेटिंग का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और फिर दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके रीसेट सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद आपका जो क्रोम है उसमें जो भी आपने सेटिंग्स की होंगी वो सब आपके बाय डिफॉल्ट में सेट हो जाएंगे, ठीक है। इतना काम करने के बाद दोस्तों आपका ये जो प्रॉब्लम था ये फिक्स हो जाएगा। अगर नहीं होता तो आपको एक बार इस तरीके से इसको क्लोज कर देना है क्रोम को। जैसे अभी यहाँ पर मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ, बिल्कुल इस तरीके से आप क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। क्लोज करने के बाद आपको अपना जो Laptop है उसको दोबारा से जो कि रीस्टार्ट करना होगा, ठीक है। आप Laptop को अपने रीस्टार्ट कीजिए, फिर से वाईफाई कनेक्ट कीजिए और फिर दोस्तों आप जब यहाँ पर जो है कि open करोगे क्रोम को और क्रोम open करने के बाद यहाँ पर आप जो भी वेबसाइट सर्च करोगे या फिर जो भी open करना चाहोगे वो यहाँ पर website open हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ, ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर मैंने डाला तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये website open हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी फिक्स नहीं हुआ है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरे इंस्टाग्राम आईडी का।